सोनाक्षी सिनहा और आदित रोय कपूर में आशिकी इसी वज़े से वरुन ने सोना को कहा भाभी बंटी सचदेव से ब्रीक अप के बाद सोनाक्षी सिनहा को कोई मिल गया है खबर है कि फिल्म का लंग के सेट पर सोनाक्षी को किसी से प्यार हो गया है हाल ही में वरुन दवन ने सोशल मीडिया पर सोनाक्षी सिनहा को भाभी कह दिया था सोनाक्षी के पोस्ट पर वरुन के इस कमेंड के बाद हर कोई यही सवाल पूछ रहा था कि आखिर वरुन के वो कौन भाई हैं जिनके साथ शत्रुगनन की लाडली को इस्क हो गया है हम आपको बता दें कि श्रद्धा कपूर से ब्रेक अप के बाद आदित्य रोय कपूर की लाइफ में एक मिस्ट्री गरल भी थी तो वहीं सोनाक्षी सिनहा का भी कुछ महीने पहले तक सोहेल खान के भाई बंटी सचदेयों के साथ डेटिंग करती थी लेकिन आदित्य और सोनाक्षी दोनों ही सिंगल थे दो सिंगल स्टार्स मिले तो उनके बीच आशिकी शुरू हो गई सुनने में ये भी आ रहा है कि सोनाक्षी और आदित्य एक दूसरे को लेकर काफी सीरियस हो रहे है या यूं कहिए कि आने वाले दिनों में दोनों एक दूसरे के साथ शादी के बंधन में बंधने का फैसला ले सकते हैं ये वैसे भी इन दिनों बॉलिवुड में शादियों का मौसम चल रहा है कुछ दिन पहले दिपिका की शादी की तस्वीरों को देख सोनाक्षी का भी शादी का मन हो रहा था एक के बाद एक स्टार शादी के बंधन में बंध रहे हैं और अब जिस तरह से वरुण ने आदित्य रोय कपूर की वज़े से सोनाक्षी को भाभी कहना शुरू किया है उसे देखर लगता है कि आने वाले दिनों में आशिकी बोय आदित्यके के साथ सोनाक्षी का गहरा रिष्टा जुड़ सकता है